Namaskar Dosto main hoon Dr Amrish Khari, aap dekh rahe hain Doctor Khari. Aaj की इस वीडियो में हम बात करेंगे Chenopodium anthelminticum दवाई के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Chenopodium को किन रोगों में, किन सिम्टम्स में दिया जाता है। दोस्तों, इस दवाई को थ्री एक्स में दिया जाता है, थर्टी सी एच में दिया जाता है, टू हंड्रेड सी एच में दिया जाता है, लेकिन किन परेशानियों में, किन सिम्टम्स में इसको देना चाहिए, लेने का सही तरीका क्या होता है, जानने के लिए वीडियो पूरा देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड। दवाई को काफ़ी सारी बीमारियों में दिया जा सकता है, लेकिन ख़ास तौर पर कान से संबंधित और कमर दर्द से संबंधित रोगों में दवाई दी जाती है। कान के रोगों की बात करें तो अगर पेशेंट को सुनने में कोई दिक्कत आ रही है, हियरिंग लॉस की शिकायत आ रही है, ऑडिटरी नर्व में कोई परेशानी है, बजिंग साउंड सुनाई देता है, बजिंग सेंसेशन आती है, अगर पेशेंट को चक्कर भी आते हैं, वर्टिगो की शिकायत रहती है, कई बार पेशेंट को लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस की शिकायत रहती है, पेशेंट बेहोश हो जाता है और चक्कर आते रहते हैं, अजीब सी आवाज़ें पेशेंट को कान में सुनाई देती है, तो ऐसे केसेस में दवाई बहुत इफेक्टिव रहती है। इसके अलावा इस दवाई को टॉन्सिलाइटिस में भी दिया जा सकता है। जो हमारे गले में टॉन्सिल्स होते हैं, कई बार उनमें इन्फ्लामेशन के कारण पेशेंट को गले में दर्द, कान में दर्द की शिकायत आ सकती है। तो ऐसे केसेस में टॉन्सिलाइटिस को ठीक करने में बहुत इफेक्टिव। कान में पेशेंट को एक इन्फेक्शन होता है जिसे टिनिटस बोलते हैं। टिनिटस इन्फेक्शन में पेशेंट को कान में दर्द होता है, सूजन आ जाती है या फिर हियरिंग लॉस की परेशानी पेशेंट को आ जाती है, तो ऐसे केसेस में दवाई बहुत इफेक्टिव रहती है। रिंगिंग साउंड भी अगर पेशेंट को कान से सुनाई दे रहा है, घंटी की आवाज़ें पेशेंट को लगातार अपने कान में आ रही है, तो ऐसे केसेस में भी दी जाती है। इन घंटियों की आवाज़ों को बंद करने में मददगार रहती है, टिनिटस इन्फेक्शन को ठीक करने में मददगार रहती है। ये दवाई कमर दर्द में बहुत इफेक्टिव रहती है। कमर दर्द के साथ साथ गर्दन में पेशेंट को दर्द होता है, गर्दन का ये दर्द कमर में जा रहा है, तो ऐसे केसेस में साथ में अगर पेशेंट को राइट स्कैपुला में, राइट शोल्डर में पेशेंट को पेन हो तो बहुत इफेक्टिव रहती है। कमर दर्द के लिए इंस्टेंट पेन में दवाई बहुत असरदार रहती है। पेशेंट को अगर कान से कम सुनाई दे रहा है तो ये दवाई तो दी जाती है, लेकिन अगर पेशेंट को हाई पिच साउंड सुनाई दे रहे हैं कान से, तो ऐसे केसेस में बहुत इफेक्टिव रहती है। जहाँ पेशेंट सेंसिटिव हो जाता है, उसको कान में अजीब सी आवाज़ें आती है तो दर्द होता है, तो ऐसे केसेस में दवाई दी जाती है। इसके अलावा कमर दर्द की मैं बात कर रहा था, तो कमर दर्द में दवाई तब भी दी जा सकती है अगर किडनी से रिलेटेड कोई परेशानी है, किडनी में इन्फेक्शन हो गया, इन्फ्लामेशन आ गई है, तो ऐसे केसेस में भी अगर कमर दर्द हो तो ये दवाई दी जा सकती है। ऐसे में पेशेंट को पेशाब में भी परेशानी आती है, पेशाब करते हुए जलन की शिकायत रहती है, येलोइश यूरिन देखने को मिलता है, तो ये दवाई दी जा सकती है। दर्द में राहत देती है, जलन में राहत देती है और यूरिन रिलेटेड प्रॉब्लम्स में ये दवाई बहुत इफ़ेक्टिव रहती है। डलनेस कमर में पेशेंट को दिखाई देती है। इसके अलावा इसे हम पेट के कीड़ों में भी दे सकते हैं, हुक वॉर्म में, राउंड वॉर्म में अगर पेशेंट की शिकायत आ रही है, पेट में कीड़े हो गए हैं, तो ऐसे केसेस में भी दवाई दी जा सकती है। दोस्तों अगर आपको इनमें से कोई भी परेशानी हो और आप इस दवाई का सेवन करना चाहते हैं तो एक बार अपने होम्योपैथी डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें, उनको रिपोर्ट्स वगैरह दिखाएं, केस टेकिंग कराएं, तभी डिसाइड हो पाएगा कि आपको कौन सी दवाइयाँ दी जाएंगी। इसको थ्री एक्स में भी यूज़ किया जाता है, जो टैबलेट फॉर्म में ज़्यादातर देखी जाती है। Thirty C H two hundred C H dilution में इसको यूज़ किया जाता है। केस के ऊपर डिपेंड करता है किसको क्या पोटेंसी, क्या डोसेस दी जाएंगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। अगर आप कोई ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं, कंसल्टेशन लेना चाहते हैं, तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं।